नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं prepare4naukari official YouTube channel. दोस्तों यहाँ पर HPCL that is a Hindustan Petroleum Corporation Limited Mumbai refinery में यहाँ पर 100 पोस्ट निकली है। यहाँ पर अप्रेंटिसशिप के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस, तो ध्यान रखिएगा बी ई बी टेक वाले कैंडिडेट एलिजिबल्स हैं। तो जो अप्रेंटिसशिप एक्ट है 1961, इसके अनुसार जो है एक साल का अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम यहाँ पर अवेलेबल करवाया गया है बी ई बी टेक वालों के लिए। तो लगभग सभी ब्रांच यहाँ पर एलिजिबल्स हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो देख सकते हैं 100 वैकेंसी यहाँ पर है ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए। और देखिए यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट डेट है वो 19 फरवरी से स्टार्ट हो चुकी है जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है नेट्स पोर्टल में, और ये 28 फरवरी 2022 तक चलेगी। अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं एज लिमिट की, तो मिनिमम एज लिमिट है 18 साल और मैक्सिमम एज लिमिट है 25 साल। उसके अलावा relaxation as per government rule यहाँ पर मिलने वाला है, जैसे कि 5 साल एस सी एस टी के लिए, 3 साल ओ बी सी के लिए और 10 साल पी डब्ल्यू डी के लिए। और 19 फरवरी 2022 तक ही यहाँ पर कंसीडर किया जाएगा आपको जो भी एज है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस है। और जो क्वालिफिकेशंस मांगी गई है instrumentation engineering, chemical, electrical and electronics engineering, computer science, civil, mechanical, electrical engineering के कैंडिडेट एलिजिबल्स हैं। और देखिए मंथली स्टाइपन जो है ये वेरी हैंडसम है, पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको स्टाइपन मिलेगी एक साल तक के लिए। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं ज़रूर जो है इस फॉर्म को फिलअप करिएगा और अप्रेंटिसशिप करने की कोशिश ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर जो भी एलिजिबल्स हैं नेट्स पोर्टल पे आपको 28 फरवरी से पहले आपको अप्लाई कर देना है। अब देखिए ऑल ओवर इंडियन स्टूडेंट जो है एलिजिबल्स हैं और इसको आपको ध्यान रखना है कि M H R D NATS portal पे आपको रजिस्टर करना है and recognise by the board of apprenticeship B O A T training will be consider. देखिए candidate are not required to submit hard copy of the application to the HPCL। और देखिए जो कैंडिडेट 1/3/2020 से यहाँ पर पास आउट पहले हैं तो वो एलिजिबल्स नहीं है, यानी कि 1 मार्च 2020 से बाद का पास आउट कैंडिडेट ही एलिजिबल्स हैं। देखिए final qualifying semester result date यहाँ पर आपको होना चाहिए और कम से कम 60% आपको मार्क्स चाहिए और 50% चाहिए S C S T P W D के लिए। इसका थोड़ा सा परसेंटेज क्राइटेरिया आपको ध्यान रखना है। और उसके अलावा रिलैक्सेशन तो गवर्नमेंट के अनुसार मिलने वाला है। तो देखिए कैंडिडेट के पास अगर वर्क एक्सपीरियंस एक साल या उससे ज़्यादा है तो एलिजिबल्स नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आपने अप्रेंटिसशिप कहीं दूसरे से भी किया है तो आप एलिजिबल्स नहीं है। अब सिलेक्शन किस तरह से होने वाला है, तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म फिल करेंगे तो उनको जो है इंटरव्यू के लिए मुंबई रिफाइनरी ऑफिस में बुलाया जाएगा इसको ध्यान रखिएगा। Management reserve the right to restrict the number of the candidate to be called for the interview. तो यहाँ पर आपको जो कि मार्च महीने के में यहाँ पर टेंटेटिवली शेड्यूल है, तो ध्यान रखिएगा मार्च 2022 में यहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है। उसके बाद ही आपको फाइनल जो है सिलेक्शन यहाँ पर 100 पोस्ट के लिए होने वाला है, जो कि अप्रेंटिसशिप के लिए, और पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको मिलेगा। मेरिट लिस्ट जो है आपको academic result of the engineering degree और जो इंटरव्यू में मार्क्स आएगा उसके आधार पे यहाँ पर सिलेक्शंस होने वाला है। उसके देखिए final offer for apprenticeship training जो आपको मेडिकल टेस्ट क्लियर करने के बाद ही यहाँ पर किया जाएगा। अब देखिए अप्लाई कैसे करना है, एट्स पोर्टल में आपको रजिस्टर करना है। उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट में यहाँ आपको है find establishment drop down menu से, उसके बाद फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में टू I P जिसमें कि सर्च क्राइटेरिया होगा, ऑप्शन टू सर्च या प्रेफरेंस एंड इस्टेब्लिशमेंट एंड, इसमें जो है आपको H P C L corporation Mumbai refinery पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई बटन आएगा से आपका, उसके बाद देखिए successfully applied for the training apply कर दीजिएगा तो सक्सेसफुली आपको आ जाएगा। Before applying candidate must ensure all the detail, जैसे कि caste, educational qualification, personal credential सब कुछ सही होना चाहिए। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा इसका ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपको सब कुछ मैंने लगभग जो है बता दिया है। तो बस आपको जो भी यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट है सब कुछ जो है आप लोग कैरियर पेज से डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी यही सब कुछ था, आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और देखिए कुछ ऑफिशियल आपको कॉन्टैक्ट चाहिए तो यहाँ पर आप एक नंबर दिया हुआ है और ईमेल आईडी दिया है, यहाँ पर संपर्क करके जो भी डाउट है पूछ सकते हैं। अदरवाइज आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। Thank you दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।